हेलो दोस्तों, मुझे किसी भाई ने कमेंट करके ये पूछा था कि भाई CPU का लाइन कौन सा है, मुझे समझ में नहीं आता। तो आपको आज बताएगा इस वीडियो में, दिखाएगा CPU का लाइन कौन सा है। और कभी भी गलती से आप लोग CPU का लाइन में Short killer use मत करो। और मीटर रखना है ये बाज़ार पर, ठीक है। और मीटर होना चाहिए थोड़ा अच्छा क्वालिटी का, ये एक डेढ़ सौ का मीटर में कम मत करो, ठीक है। और वीडियो शुरू करने से पहले आपको थोड़ा सा Borneo के बारे में बताएगा, देख लो। तो दोस्तों स्क्रीन में एक नंबर दिख रहा है, इस नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिए। फराज GSM, ये दिल्ली का एक बंदा है। और यहाँ पे देख लो एक यूज़र नेम और पासवर्ड, ये यूज़र नेम और पासवर्ड बिना ये चलेगा नहीं, इसलिए इस नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिए। ये आपको ख़रीदना पड़ेगा, फिर तब जाके आप लॉगिन कर सकता है। कुछ इस तरह से लॉगिन होता है। और यहाँ पे देख लो साइड में बीच में पांच ऑप्शन है यहाँ पे, ठीक है। मॉनिटर है, पीसी है, लैपटॉप है, स्कीमेटिक है, बिटमैप है, हार्डवेयर सब सॉल्यूशन है। इतने सारे का यहाँ पे आपका डाटा मिल जाएगा, ठीक है। तो किसी भी एक में क्लिक करते हैं, इसका मदरबोर्ड का लाइन कहाँ से कहाँ तक आया और लाइट एरिया कौन सा है, सिम एरिया कौन सा है, आपको हर एक चीज़ यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे सब पीडीएफ फाइल रहता है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। जैसे ये कौन सा मॉडल मैंने चूज़ किया, नोकिया 5.1। इसका पावर की का लाइन देख लो, यहाँ से कौन सा रेजिस्टेंस होके कहाँ पे गया है, आपको हर एक चीज़ दिखाएगा, इस तरह से दिखाता है, ठीक है। एलसीडी लाइट कुछ भी आप देख सकता है यहाँ पे। और यहाँ पे हर दूसरा तीसरा दिन न्यू न्यू मॉडल अपडेट होते रहता है, परेशान होने का कोई बात नहीं है। तो अभी देख लो इसका लाइट का लाइन है कहाँ से कहाँ तक आया है, ए टू जेड आप लोग देख सकता है यहाँ पे, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा फटाफट आपको बिटमैप दिखा के छोड़ देता है। पहले जो पांच ऑप्शन देखा था आपने, वहीं पे देखो एक तो है बिटमैप, तो इसमें क्लिक करना है। किसी भी एक फोल्डर चूज़ कर लेते हैं, ठीक है, आपको समझाने के लिए। तो फटाफट ओपन हो जा भाई। तो यहाँ पे देख लो, मान लीजिए किसी कैपेसिटर में कुछ भी रीडिंग नहीं आ रहा है, उसका लाइन मिसिंग हो गया, तो आप उस कैपेसिटर का ऊपर में क्लिक कर लीजिए, वो लाइन कहाँ से कहाँ तक आया आपको दिखाएगा रेड कलर होके, ठीक है। यहाँ पे देख लो, तो आप लोग यहाँ से jumper कर दो उस लाइन पे, आपका काम बन जाएगा। तो इस तरह इसका Borneo का फ़ायदा हम लोगों को मिलता है।
इसका प्राइस उतना ज़्यादा भी नहीं है, एक बार बात कर लीजिए, अच्छा लगे तो ख़रीद लीजिए, ठीक है। तो चलो आप शुरू करते हैं वीडियो को, जो पहले हम लोग छोड़ा था वहीं से शुरू करते हैं। तो आपको माइक्रोस्कोप में दिखाएगा, अभी यहाँ पे देख लो, ये एमआई का एक मदरबोर्ड है। तो सबसे पहले देख लो ये पावर आईसी और यहाँ पे देखो कुछ कॉयल लगा है, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः कॉयल लगा है। पावर आईसी से जो वोल्टेज आता है 1.8 वोल्ट, 1 वोल्ट, 2 वोल्ट, कुछ इस तरह का वोल्टेज आता है, ठीक है। और ये कॉयल होके ये CPU का लाइन में आता है। और यहाँ पे देख लो बहुत सारे कैपेसिटर, छोटा छोटा रेजिस्टेंस, छोटा छोटा कैपेसिटर लगा रहता है, इसलिए क्योंकि ये जो वोल्टेज है ना इसको फिल्टर कर देता है। बिना फिल्टर का CPU चलेगा नहीं, ज़्यादा देर लास्टिंग नहीं करेगा। तो इसलिए यहाँ पे छेड़खानी मत करो। जहाँ भी ये कैपेसिटर दिखता है ठीक उसका दूसरा साइड में देखना CPU या तो फ्लैशर ऐसी होगा हंड्रेड परसेंट। ये CPU लगा रहेगा ही, उसका दूसरा साइड में ये कैपेसिटर आता है। तो समझ जाना भाई, उस एरिया में जितने भी सारे कैपेसिटर है, जितने भी सारे कॉयल है, हर एक लाइनें CPU से आया है, ठीक है। CPU का ठीक दूसरा साइड में ये लगा रहता है। तो इतना सा दिमाग में लगा के रखिए। तो दूसरा एक मदरबोर्ड है मेरे पास, देख लो, ये सैमसंग का होगा शायद, हाँ सैमसंग का ही है। तो यहाँ पे देखो ये जो पावर आईसी है, पावर आईसी का ठीक ऊपर में एक दो तीन चार कॉयल लगा है, ठीक है। और ये जो लाइनें हैं ये डायरेक्ट कहाँ पे गया है, जो एमआई का बोर्ड में मैंने दिखाया था आपको। तो यहाँ पे देखो कुछ छोटा छोटा कैपेसिटर, कुछ छोटा छोटा रेजिस्टेंस, ठीक है, ये वोल्टेज को फिल्टर करने के लिए रखा है। और इसका दूसरे साइड में देख लो CPU फ्लैशर आईसी, ठीक है। तो आप बात करते हैं कि Short killer हम लोग कहाँ पे यूज़ करें, है ना। हाँ, Short killer use करो, बिंदास यूज़ करो। यहाँ पे देखो पावर आईसी है और पावर आईसी का ठीक साथ में जो कैपेसिटर लगा रहता है, यहाँ पे देखो ये हर एक कैपेसिटर 3.7 वोल्ट का होता है। पावर आईसी का साथ में जो भी कैपेसिटर लगा रहता है, चाहे किसी भी मोबाइल का, किसी भी मदरबोर्ड का, पावर आईसी का साथ में ही होना चाहिए। और कॉयल होके जो दूसरा लाइन में आया है उसमें मत लगाओ भैया, वो हो गया डायरेक्ट CPU का लाइन। और आपको दिखाएगा अभी CPU का लाइन में जैसे मीटर से हम लोग चेक करेंगे, किसी किसी तो कॉयल पर किसी किसी कैपेसिटर में डायरेक्ट बाजार बजता है। यहाँ पे देखो बाजार बज रहा है और रेटिंग आ रहा है कितना, zero point thirty thirty one, इस तरह रेटिंग आ रहा है। दूसरा में देखते हैं Zero point fifty three fifty four इस तरह रीडिंग आ रहा है। तीसरा में चेक करते हैं, देखो यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी वन, ये आपका अच्छा मीटर है बोल के इसमें शो हो रहा है। अगर एक सौ, डेढ़ सौ का, दो सौ का मीटर होता तो डायरेक्ट शॉर्ट बताएगा और ट्रिपल जीरो आएगा रीडिंग। तो यहाँ पे देखो ये CPU का लाइन में ना जितने भी सारे कैपेसिटर कॉइल रेजिस्टेंस लगा है, अगर आप कहीं पे भी चेक करें तो ज़्यादातर डीप साउंड का अंदर में आएगा और थोड़ा सा रेडिंग आएगा इसमें। किसी किसी कैपेसिटर में दस पंद्रह रेडिंग आएगा, किसी किसी कैपेसिटर में दो सौ, तीन सौ आएगा, चार सौ आएगा, ठीक है। किसी किसी कैपेसिटर में पचास साठ इस तरह का रेडिंग आता है। तो आपने देख लिया ये जो लाइनें हैं CPU का जो लाइनें हैं, यहाँ पे हमेशा मीटर में रीडिंग आएगा zero point sixty, fifty, twenty, ten इस तरह ऊपर से बाजार भी बजेगा, मीटर में बाजार भी बजेगा। तो आपको लगेगा कि ये शॉर्ट है भाई, यहाँ पे शॉर्ट के लिए यूज़ करते हैं। ऐसा मत करो, गलती से भी मत करो, क्योंकि ये जो लाइन होता है ना ये 1.8 वोल्ट, डेढ़ वोल्ट, 1 वोल्ट इस तरह का होता है। Short killer use करना है तो पावर आईसी का साथ में जो कैपेसिटर लगा रहता है, जो 3.7 वोल्ट का लाइन है, सीधा सीधा बात है, जहाँ पे 3.7 वोल्ट होना चाहिए वहीं पे आप लोग Short killer use कर सकता है। अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप एक काम कर लीजिए, आपका पास में जो ऑन मदरबोर्ड पड़ा है वहीं पे दो एक दिन ट्राई कर लीजिए, वोल्टेज को चेक कर लीजिए कहाँ पे कितना वोल्टेज आना चाहिए, तो आपको आइडिया आएगा, समझ में आएगा कि हाँ भाई यहाँ पे इतना वोल्टेज आना चाहिए। तो EMI का बोर्ड में देख लो, ये CPU का लाइनें देख लो, क्या रेटिंग आ रहा है, zero sixty, zero twenty five और ऊपर से मीटर भी बज रहा है। तो इसके मतलब ये नहीं है कि ये लाइन ही ख़राब हो गया, ये CPU ख़राब हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। CPU का लाइन में हमेशा इतना ही रेटिंग आता है, ठीक है। और यहाँ पे देखो आईसी के साथ में जो कैपेसिटर लगा है यहाँ पे आप Short killer use कर सकता है, वो भी सोच समझ कर, हर बारे में नहीं। ऐसा नहीं है कि हर एक कैपेसिटर डायरेक्ट 3.7 वोल्ट का ही है, ठीक है। आपने देखा होगा जहाँ भी मैं मीटर लगाऊँ वहीं पे भी zero point twenty, zero point ten इस तरह कुछ रीडिंग आ रहा है और ऊपर से बाजार बज रहा है। तो दोस्तों मेरा वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, शायद आपको थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आता है तो मुझे कमेंट करके बोलिएगा, शायद ऐसा भी हो सकता है मैं गलत हूँ, ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि मेरा गुरुजी कोई भी नहीं था दोस्तों।
मुझे रिपेयर सिखाने वाला कोई भी नहीं है। मैं आज जो भी हूँ मतलब ये पुराना मदरबोर्ड न्यू मदरबोर्ड में थोड़ा सा इधर उधर करते करते यहाँ तक आया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो CPU का लाइन में ना कभी भी Short killer use मत करो। और ये Short killer जो है ये लगभग हम लोग का दो तीन बैटरी यूज़ करते हैं एक बार में, तो यहाँ पे ज़्यादा एम्पियर होता है और वोल्टेज जो होता है three point seven four volt बहुत ही स्ट्रांग होता है। उसका आगे में आईसी कैपेसिटर कुछ भी नहीं है, एक बार लगाओ जो भी लगाओ वो तुरंत जल जाता है, ठीक है। तो काफ़ी वीडियो लंबा हो चुका है, वीडियो अभी यहीं पे छोड़ना पड़ेगा मुझे। तो यहाँ पे देखो और एक शायद ओप्पो वीवो का बोर्ड होगा। तो यहाँ पे देखो दो पावर ऐसी है, उसके साथ में कुछ कॉयल लगा है। यहाँ पे देखो सेम, चाहे किसी भी बोर्ड में चेक करो सेम ही होगा। ये बोर्ड का डिज़ाइन कुछ अलग होता है और आईसी कुछ अलग होता है, लेकिन उसका जो काम करने का तरीका है वो सेम टू सेम ही होता है, ठीक है। जहाँ पे देखे बहुत सारे कैपेसिटर एक साथ में और कुछ रेजिस्टेंस एक साथ में छोटा बड़ा मिलके, तो उसका दूसरे साइड में देख लेना हंड्रेड परसेंट CPU होगा।
ये एरिया है
यहाँ पे देखो बहुत सारे कैपेसिटर देख रहे हैं, दूसरा साइड में देख लो हंड्रेड परसेंट CPU होगा।
इसके अपोजिट में
Short killer आपको यूज़ करना है थोड़ा सा साइड में, समझ गए ना मेरा बात को, थोड़ा सा साइड में, मतलब CPU का एरिया छोड़ के थोड़ा सा साइड में।
छोटा सा।
तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मेरा चैनल को।